ओके सो गाइस अभी हम लोग Pharmacognosy के चैप्टर्स अभी चालू कर दिया है हम लोग ने ऑलमोस्ट। अभी मैंने रुशाली मैम का भी चैप्टर कल उस टाइम फर्स्ट वीडियो कवर किया था। uh, उसके अंदर मैंने jute hemp and cotton cover किया था if I am not wrong. तो मैंने उसके सब कुछ कवर किए थे स्पेसिफिकली फाइबर्स हमने, अगर मैं रॉन्ग नहीं हूँ तो मैंने फर्स्ट वीडियो बनाया था फाइबर्स का बनाया था। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, we are going to discuss about the sexual methods of seed propagation. अब क्या होता है कि सेक्सुअल मेथड्स अपन seed propogation का करते हैं, ये कल्टीवेशन का चैप्टर हमने चालू किया है, तो इसके अंदर अपन क्या करने वाले हैं, sexual method of seed propagation. तो sexual method of seed propagation से जो भी प्लांट्स बनते हैं उनको हम लोग बोलते हैं seedlings, because they are basically form from the seeds all only. तो जो प्लांट्स हम लोग सीड से ग्रो करते हैं फ्रॉम स्क्रैच, उसको हम लोग बोलते हैं सीडलिंग्स, ठीक है। Now the sexual method of propagation enjoys following advantages. तो उनके एडवांटेजेस क्या होते हैं देखते हैं कि seedlings are long lived in case of perennial drugs and bear more heavily in case of fruits, plants are more sturdier. तो अगर हम लोग बात करें पेरेनियल ड्रग्स की, जो जो आ, साल लॉन्ग लिव रहते हैं, जो एक दो साल रहते हैं, सो ऑफकोर्स हम लोग उसके केस में अगर बात करें सो we can say कि लॉन्ग लिव्ड होते हैं, ज़्यादा जल्दी मरते नहीं हैं। और दूसरी बात क्या है ना, अगर फ्रूट्स देने पर आ गए तो बहुत भर भर के फ्रूट्स देंगे। So that is the advantage of sexual propagation of the seeds. Then seedlings are comparatively cheaper and easy to raise. तो सीड्स क्या है, सीड्स ईजी करके आप अपना रेज कर सकते हो, ठीक है ना, उसमें चीप चीपर है। एक कंपैरेटिव मेथड में बोलूँ तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हम लोग करते हैं तो हम लोग को न्यूट्रिएंट अगार की ज़रूरत पड़ती है। न्यूट्रिएंट अगार भी बोलना नहीं चाहिए मुझे, न्यूट्रिएंट सोल्यूशन की ज़रूरत पड़ती है, इसके अंदर अपने को टिश्यू कल्चर करना पड़ता है, ठीक है। दूसरा एक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेथड क्या हो सकता है, जैसे ग्राफ्टिंग, लेयरिंग, वो जब अपन करते हैं तो उसमें अपने को बहुत सारे औजार लगते हैं, बहुत सारे चीज़ें लगती हैं। ऑफ कोर्स अगर आप बात कर रहे हो नॉर्मल कल्टीवेशन भी, तो उसके अंदर भी लगते हैं, बट कंपैरेटिवली अगर हम बात करें सब कुछ ध्यान में रखते हुए तो जो हम लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से सीड्स ग्रो कर, जो प्लांट्स ग्रो करते हैं, they are more cheaper to grow and easy to grow. एक ही सही है प्रोसेस, तो हम लोग वही फॉलो कर सकते हैं। ऐसे डिफरेंट प्रोसेस फॉलो करने की अपन को ज़रूरत नहीं है। Then propagation from seed has been responsible for production of some chance seedlings. मतलब क्या बोल रहे हैं कि देखो, अगर आप सेक्सुअल रिप्रोडक्शन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से प्लांट्स ग्रो कर रहे हो तो उसमें एक ऐसा भी रह सकता है, एक चांस रह सकता है कि आपको एक बहुत अच्छी क्वालिटी का सीडलिंग मिल जाए। And that seedlings are दो सीडलिंग्स जो हायर क्वालिटी के होते हैं वो किस केस में अच्छे हो सकते हैं, जैसे कि पपाया का प्लांट हो, ऑरेंज का प्लांट हो, तो ऑरेंज का या फिर पपाया का सीड आपने ग्रो मतलब प्लांट ग्रो कर करने की कोशिश की है सीड में से, तो स्पेशली अगर आपको अच्छा वाला प्लांट मिल गया अच्छा क्वालिटी का, तो ऑरेंज एंड पपाया क्यों हम इनका ही नाम ले रहे हैं, because they are commercially very much important. And हाई क्वालिटी का फ्रूट मिल गया या फिर प्लांट मिल गया तो अच्छा हो जाता है। Then in case of plants where other vegetative methods can not be utilise propagation from seeds is the only method of choice. Then there are मतलब सेक्सुअल मेथड्स जो रहते हैं ना उनके पास कुछ लिमिटेशंस रहते हैं। There are certain type of limitations which are actually posed by the sexual methods. Generally, seedling trees are not uniform in the growth and yielding capacity as compared to grafted trees. So generally seedling trees जो रहते हैं ना उनका यूनिफॉर्म ग्रोथ नहीं रहता, okay, and yielding capacity as compare to grafted trees, okay. तो अगर आप ग्राफ्टिंग कर रहे हो, ठीक है ना, अगर आप ग्राफ्टिंग कर रहे हो, ये हम लोग को देखो, ये बात हम लोग को अभी याद रखने वाली है, ठीक है ना। इसमें अपन कुछ लॉजिक तो ऐसे लगा नहीं सकते, लगा सकते हैं, बट क्योंकि हम लोग अभी अपने पढ़ाई के इनिशियल स्टेजेस में तो अपने को ज़्यादा कुछ नॉलेज है नहीं इसके बारे में। बट एक बात हम लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं कि जो ग्राफ्टिंग से ट्रीज फॉर्म होते हैं उनकी जो ग्रोथ होती है, उनकी जो यील्डिंग कैपेसिटी होती है वो यूनिफॉर्म होती है। Let's say कि आपने ग्राफ्टिंग से कोई ट्री बनाया, ग्राफ्टिंग कर करके कर करके आपने जनरेशन बाय जनरेशन ग्राफ्टिंग से ट्रीज बनाए एंड उसकी जो यील्ड है कि भाई आपको एक एक ट्री में से फाइव टू सिक्स फ्रूट्स मिल रहे हैं या फिर जो भी फ्लावर्स आपको जो भी कमर्शियल इंपॉर्टेंस है वो मिल रहा है, ठीक है। तो सब में एक एक यील्डिंग कैपेसिटी जो है वो एक यूनिफॉर्म अपने को देखने को मिल रही है अगर हम ना ग्राफ्टिंग के से कर रहे हैं। बट अगर हम बात करते हैं with respect to sexual sexual propagation of seeds, तब क्या हो जाता है ना कि always there is a chance factor involve, ठीक है ना। आप वहाँ पर कंट्रोल नहीं कर रहे हो कुछ भी, everything is control by the seed only. Because grafting में क्या है, आप अगर किसी एक अच्छे प्लांट का ग्राफ्ट लेके आ जाओ एंड जिसको हम बोलते हैं ना स्टॉक एंड साइन, वो अगर हम करने बैठ जाएँ, ठीक है ना, मतलब किसी एक अच्छे प्लांट का पार्ट लेकर किसी अच्छे और दूसरे किसी प्लांट में डाल दिया तो ऑफकोर्स आपको अच्छी यील्ड मिलने वाली है, ठीक है ना। बट सीडलिंग्स में क्या हो जाता है कि हमको नहीं पता है कि सीड अच्छा देने वाला है प्लांट कि बुरा देने वाला है। तो ऐसा भी हो सकता है कि सेवेंटी परसेंट अच्छा दे, थर्टी परसेंट गंदा दे, तो यूनिफॉर्म पैटर्न देखने को नहीं मिलता है। ऑलवेज ऐसा chance factor that is involve, okay. But grafting में पता है कि भाई अगर ये अच्छा अच्छा प्लांट है, अच्छा प्लांट का पार्ट है और दूसरे भी अच्छा प्लांट का प्लांट है, इन दोनों को हमने फ्यूज़ करना है, ठीक है ना, तो ऑफकोर्स अच्छा ही प्रोडक्ट मिलने वाला है। तो ये यूनिफॉर्म यील्डिंग कैपेसिटी रहती है। हम जब ग्राफ्टिंग देखेंगे ना आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। They require more time to bear as compare to grafted plants. यार ग्राफ्टेड प्लांट्स करके फटफट से काम हो जाता है, ठीक है ना, एक क्योंकि वो ऑलरेडी उगे हुए हैं। क्यों बेसिकली सपोज आपके पास एक प्लांट है, आपको मैं इधर ही समझाता हूँ, ग्राफ्टिंग का थोड़ा बहुत समझा देता हूँ, ईजी है बहुत ज़्यादा। ग्राफ्टिंग में आपने बचपन में भी सुना होगा कि अपने पास एक प्लांट रहता है, अपने पास एक बार्क रहता है ट्री का, और उस बार्क के अंदर अपन ने किसी और प्लांट का स्टेम लगा दिया है, ओके। तो गाँव में हमने देखा है ये सब इंपॉर्टेंट बात। तो जब हम लोग ग्रो करने की कोशिश करते हैं तो अपने आप अच्छे से ग्रो हो जाता है, बिकॉज अपने को पता है कि जो हमने प्लांट सेलेक्ट किया है ग्राफ्टिंग प्रोसेस के लिए ये ऑलरेडी उगे हुए हैं और ऊपर से बहुत अच्छे क्वालिटी के प्लांट्स हैं, इसलिए हमने सेलेक्ट किए ग्राफ्टिंग के लिए। तो एक यूनिफॉर्म अपने को देखने मिल जाती है यील्डिंग कैपेसिटी, जैसे हमने फर्स्ट पॉइंट डिस्कस किया। दूसरी बात क्या है ना कि फटफट काम हो जाता है। They the cost of harvesting, spraying of pesticides etcetera is more as compare to grafted trees. Okay, grafting trees में पेस्टिसाइड वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एक न्यूट्रिएंट सोल्यूशन या फिर बोलते हैं ना कुछ, आ, मेरे को भी इतना एग्जैक्टली पता नहीं है, बट इतना तो मुझे पता है कि पेस्टिसाइड वगैरह डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। It is not possible to avail of modifying influence of root stocks on scion as in case of vegetatively propagated trees. ठीक है, अगर आपने तीन डिसएडवांटेज भी पढ़ लिए तो भी चलेगा। So the, for propagation purposes seeds must be of good quality. They should be capable, uh, of high germination rate, free from diseases and insects, and also free from other seeds, uh, used seeds and extraneous material. Extraneous material का मतलब होता है कि जो अनवांटेड मटेरियल है उससे अगर बाहर रहे तो अच्छा ही होगा। The germination capacity of seeds is tested by rolled, roll towel test and excised embryo test. So these two things will be done. Okay, so roll towel test भी अपने पास होता है और एक एक्साइज्ड, uh, एम्ब्रायो टेस्ट भी है। इन दोनों में से अपन एक सीड की जर्मिनेशन कैपेसिटी को टेस्ट कर सकते हैं। हमको डेप्थ में नहीं पढ़ना है कि एग्जैक्टली कैसे होता है, बस नाम याद रखने हैं। The seeds are pre-conditioned with the help of scarification to make them permeable to water and gases. If the seeds are not be germinated or not to germinated in the near future, they should be stored in cool and dry place to maintain their germinating power. Long storage of seeds should be avoided. तो ऑफ कोर्स अगर आप क्या कर रहे हो, सीड्स को ग्रो करने वाले, तो उसका स्कैरिफिकेशन का प्रोसेस होता है जो हमको करना पड़ता है, आ, वो हम करते हैं। स्कैरिफिकेशन का जो एक प्रोसेस होता है वो हमको फॉलो करना पड़ता है। So if scarification of scarification process is followed, उन उसके अंदर क्या होता है, ज़्यादा डेप्थ में इस, इस सब टर्म्स को पढ़ना नहीं है, ठीक है ना। मैं चाहता तो मैं इसको और डेप्थ में एक्सप्लेन कर सकता था, बट नहीं करने ज़रूरत है ना, अगर अपने को पढ़ना नहीं उतना। स्कैरिफिकेशन का सिर्फ इतना याद रखना है कि हम लोग को इसके अंदर स्कैरिफिकेशन का मतलब सिर्फ इतना होता है कि सीड्स को प्री कंडीशन करना, और इस प्री कंडीशन करना मतलब सीड को ग्रो करने से पहले, उसको कल्टिवेट करने से पहले, अ, उसको तैयार करना, ओके, कि कल्टिवेट करने, करने के लिए अपन उसको बोने वाले ना अभी अंदर ग्राउंड के अंदर, तो उसको उस चीज़ के लिए तैयार करना, अ, उसको और ज़्यादा परमिएबल बनाना गैसेस के, अ, गैसेस, अ, अ, मतलब, मतलब अगर सीड और ज़्यादा परमिएबल बनेगा तो और क्या है ना, अच्छा से, अ, न्यूट्रिएंट्स अंदर एंटर हो सकते हैं, गैसेस का एक्सचेंज बराबर हो सकता है, सी ओ टू, ओ टू जो भी है, जो इम्पोर्टेंट गैसेस हैं, तो वो स्कैरिफिकेशन होता है। अब अगर मैं सीड को जर्मिनेट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है ना, जैसे लेट्स से कि भाई मतलब यू नो एक दो हफ्ते तक मैंने ऐसे ही रखा है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, हमको उसको कूल एंड ड्राई प्लेस में रखना चाहिए to maintain the germinating power, नहीं तो फिर वो अपनी जर्मिनेटिंग पावर लूज़ कर बैठेंगे।
Okay, so I should keep it in a cool and dry place. Okay, and long storage of seed should be avoided. Long storage आप कभी नहीं कर सकते हैं, उसको वही बोला ना, कूल एंड ड्राई प्लेस पे भी रख के अगर आप कर रहे हो काम तो भी नहीं चलेगा। कूल एंड ड्राई प्लेस के लिए कितना रखोगे, एक हफ्ते के लिए रखोगे, बट नहीं, ठीक है। ज़्यादा अपन लॉन्ग बुनियाद होती है ना किसी भी चीज़ की, ओके ना, किसी भी चीज़ की एक पर्टिकुलर शेल्फ लाइफ होती है जिसके आगे आप नहीं जा सकते। That's the important thing. Before germination, sometimes a chemical treatment is given with stimulants like gibberellins, gibberellins, cytokinins, ethylene thiourea, potassium nitrate or sodium hypochlorite. Gibberellic acid, that is GA3, promote germination of some type of dormant seeds and stimulates the seedling growth. Now this entire hormone का पार्ट जो भी है हम बाद में देखने वाले हैं। अ, तो, अ, जो भी ये आपको खाली नाम अपने के लिए याद रखना है तो आप केमिकल ट्रीटमेंट के नाम याद रख सकते हो। Many freshly harvested dormant seeds germinate better after soaking in potassium nitrate solution. Okay. Thiourea is used for these seeds which do not germinate in dark or at high temperatures. Okay. So जो डार्क और हाई टेम्परेचर्स पे सीड्स रहते हैं, मैं, मैं सिर्फ मतलब इसमें कुछ एक्सप्लेन करने की बात नहीं है, सब फैक्चुअल थिंग्स है। ओके, तो इसमें सिर्फ अभी, अ, जो भी इंग्लिश में चीज़ लिखी हुई है इसको मैं खाली हिंदी में रखूँगा, ताकि, अ, अ, कभी-कभी क्या होता है ना, कितनी भी अच्छी इंग्लिश हो बंदे की, बट, अ, क्या है ना, मातृभाषा हिंदी है तो फट से समझ में आ जाता है अगर हम किसी भी इंग्लिश सेंटेंस को हिंदी में कन्वर्ट करें। ओके, तो भले ही किसी बंदे की अच्छी इंग्लिश हो, अगर ऐसा, ऐसा करके पढ़ोगे तो अच्छा याद रहता है। सो इसको मैं वही बोलने की यहाँ पर कोशिश कर रहा हूँ कि थायोयूरिया जो रहता है it is use for those seeds which do not germinate in dark और एट हाई टेम्परेचर्स। ओके, तो जो जो seeds dark and high temperatures पे, जो जो सीड्स अंधेरे पे और गर्मी में नहीं सह पाते हैं, उनके लिए हम थायोयूरिया यूज़ करते हैं। दूसरा हमने क्या बोला था, पोटेशियम नाइट्रेट सोल्यूशन जो रहता है उसके अंदर जितने भी मतलब many freshly harvested dormant seeds, okay, germinate better after soaking in potassium nitrate solution. Okay, तो जो सीड्स रहते हैं ना, जैसे डॉर्मेंट सीड्स रहते हैं ना, डॉर्मेंट सीड्स ऐसे भी सीड्स रहते हैं जो मतलब you know grow नहीं कर पाते, ठीक है ना, ये दे, दे रिमेन डॉर्मेंट, ठीक है। तो मतलब you know dormant का मतलब होता है ना कि मतलब अंदर बंदा जिंदा है, ऐसा बोल सकते हो, कोमा बोल सकते हो उसको, <laughs> सीड को कोमा हो गया, तो ऐसा बोल सकते हो कि डॉर्मेंट सीड जो रहते हैं ना, जब वो ग्रो नहीं होते तो उनको अगर हम पोटेशियम नाइट्रेट सोल्यूशन में सोक करके रखेंगे so they are expected to grow faster as you can see. Okay, बाकी तो केमिकल ट्रीटमेंट के जितने भी आपको हैं थोड़े बहुत नाम याद कर लोगे तो भी चलेगा। सो एज़ फार एज हमने पूरा भी क्या कवर किया है, सिर्फ sexual reproduction, sexual propagation of seeds की बात की है हमने, हम ज़्यादा कुछ और बात नहीं की है।
ओके, जैसे सेक्सुअल प्रोपगेशन ऑफ सीड्स की बात की हमने, उसके अंदर थोड़ा सा जनरल डिस्कस किया कि सीड्स को कैसे ग्रो करना चाहिए, क्या, अ, प्रॉब्लम होनी चाहिए कि क्या कैसा नहीं होना चाहिए, स्कैरिफिकेशन की बात की, जर्मिनेशन, अ, कैपेसिटी की बात की हमने। Now will come down to methods of sowing the seeds. अभी अपने सीड्स को मतलब आपने ये तो डिटरमाइन करके रख दिया कि you are going to do everything with the help of seeds, आप सीड्स से ग्रो करने वाला प्लांट आपने डिसाइड कर लिया, पर आप इसको सो कैसे करोगे, इसको बोओगे कैसे ज़मीन के अंदर, उसके बहुत सारे मेथड्स होते हैं। तो एक मेथड ऐसा होता है जिसको हम बोलते हैं ब्रॉडकास्टिंग। अब ब्रॉडकास्टिंग ऐसा मेथड है, if the seeds are extremely small the sowing is done by broadcasting method. इसमें कैसे होता है कि छोटे-छोटे सीड्स जो रहते हैं, अगर आप ऐसे ले लेके उसको फेंकोगे पूरे ग्राउंड के अंदर, तो क्या है ना, मतलब आप क्या कर रहे हो, एक ग्राउंड में ऐसे, अ, जैसे एक फील्ड है आपकी, उसके अंदर आप ऐसे, अ, सीड्स को ऐसे मतलब, अ, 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 फैला रहे हो, ठीक है ना। बताता हूँ। If the seeds are extremely small, the sowing is done by broadcasting method. In this method, the seeds are scattered freely in well-prepared soil for cultivation. The seeds only need racking. If they are deeply sown or covered by the soil, they may not get germinated. Necessary thinning of the seedlings is done by keeping a specific distance. Example, isabgol, linseed, sesame, etc. Let's just read first these methods and then I'll explain. Dibbling का method मतलब होता है when the seeds of average size and weight are available, they are shown, they are sown by placing in holes. Number of seeds to be put in holes vary from 3 to 5 depending upon the vitality, sex of the plant needed for the purpose and the size of the plant coming out of the seeds. For example, in case of fennel, 4 to 5 fruits are put in a single hole, keeping suitable distance in between two holes. In case of castor, only 2 to 3 seeds are put. In case of papaya, the plants are unisexual and only female plants are desired for medicinal purposes. Hence, 5 to 6 seeds are put together, and after the sex of the plants is confirmed, healthy female plant is allowed to grow while male plants and others are removed. Then इन्होंने miscellaneous parts cover किए, जैसे कि many times the seeds are sown in nursery beds. The seedlings uh, thus produced are transplanted to farms for further growth. So that's, uh, cinchona, cardamom, clove, digitalis, capsicum, capsicum, etc. Okay, तो ये जो हमने मेथड्स देखे ना, देखो सबसे पहले हमने बात, बात की थी ब्रॉडकास्टिंग की। आप सोच रहे हो कि, कि हम लोग जो मीडियम साइज सीड्स हैं, सॉरी जो छोटे-छोटे सीड्स होते हैं, एकदम छोटे-छोटे जो सीड्स होते हैं, हम उनको मतलब what is the reason of we placing it in the entire field. Okay, हम उनको क्यों होल्स में नहीं डाल सकते? जैसे हमने देखा इन केस ऑफ डिबलिंग, हमारे पास डिबलिंग का मेथड भी तो था। अब आप खुद सोचो, हमने डिबलिंग में क्या किया था, तीन से चार जो सीड्स थे हमने एक ही होल के अंदर डाल दिए, and we kept a lot of distance between these holes. Logic से सोचो, अगर हमने ये छोटे छोटे सीड्स को होल्स में डाल दिया, और ये छोटे छोटे सीड्स भी कितने होंगे, चार होंगे। अब इस प्रॉब्लम में क्या हो जाएगा ना कि वैसे ही छोटे हैं, अब इनको अगर आप होल में डालोगे, उन होल्स को कवर भी करना पड़ेगा, उन होल्स को आप सैंड से कवर करोगे, लफड़ा हो जाएगा ना, because वो सीड तो पूरा सैंड के अंदर दब चुका है, कहाँ से ग्रो होगा आपका सीड? समझ में आ रहा है आपको बात यहाँ पर? तो साइज़ के हिसाब से सोचो, वैसे ही छोटा है, उसके पास उतनी पावर है ही नहीं कि वो इतने डेंस एरिया के अंदर, इतने भीड़ भाड़ वाली एरिया के अंदर वो ग्रो कर सकें। मैं भीड़ भाड़ इसके लिए बोल रहा हूँ क्योंकि सैंड पार्टिकल्स इतने ज़्यादा होंगे, इतना सारा प्रेशर होगा ग्रेविटी का भी, कि वो साला ग्रो ही नहीं कर पाएगा। It won't able, it won't be able to grow. तो how are you gonna, how, how are you gonna, uh, rectify this thing? You are going to rectify this thing with the help of a method called as broadcasting. Broadcasting में सिर्फ इतना चीज़ें हो रही है, इसमें आप उसको सैंड से कवर नहीं कर रहे हो, इसमें आप सिर्फ फेंक रहे हो, ठीक है। सुपरफिशियली सीड रह रहा है और उग रहा है, ओके। समझ में आ रहा है आपको ये बात? In case of dibbling you need to actually put that particular seed in the hole, okay. और ये क्योंकि एवरेज साइज है तो चलेगा, हो सकता है भाई काम, ऐसा नहीं है इसके बाद ग्रेविटी की इफेक्ट नहीं पड़ेगी। समझ में आ रहा है? सो अगर हम लोग बात करें ब्रॉडकास्टिंग तो हमने प्रॉपरली बात कर दी है, ठीक है। Now broadcasting में सिर्फ इतना ही लिखा हुआ है कि एग्जाम्पल इसके कौन से हो सकते हैं। इसबगोल के लिए हम ऐसा करते हैं, लिनसीड के लिए कैसे करते हैं, हम ऐसा सीसम के लिए भी करते हैं। So we do the same things for isabgol, we do this for linseed, we do this for sesame. So these three plants, isabgol, linseed and sesame के लिए हम ब्रॉडकास्टिंग करते हैं। Whereas dibbling is concerned, हम डिबलिंग सिनको, सिनकोना नहीं, सॉरी, दूसरे दूसरे प्लांट्स के लिए करते हैं, बताता हूँ, पपाया के लिए करते हैं, बताता हूँ। So when the seeds of average size and weight are available, they are sown by placing in holes. Number of seeds to be put in holes vary from 3 to 5 depending upon the vitality, sex of the plants needed for the purpose and the size of the plant coming out of the seeds. Okay, तो सीड्स आप कितने सीड्स डालोगे होल्स के अंदर वो डिपेंड होता है तीन बातों पे। कौन सा आपको सेक्स चाहिए, ओके, आपको मेल प्लांट चाहिए कि आपको फीमेल प्लांट चाहिए, सो डिपेंड्स अपॉन that.
It also depends upon the vitality, okay, कि कौन सा प्लांट हमको नीडेड है चारों में से, कौन सा प्लांट हमको वाइटल है। And it also depends on the third portion, that is it depends on the size of the plant coming out of the seeds. Correct है कि प्लांट बड़ा आ रहा है, छोटा आ रहा है, तो समझ में आ जाएगा कि भाई तीन चार सीड्स तुमने एक ही बंदे के डाले हैं, तीनों में से अगर बड़ा आ रहा है कोई चीज़ और दूसरे तीन जो हैं एवरेज साइज़ के आ रहे हैं, तो ऑफकोर्स मेरा तो मन ग्रीडी है भाई, मैं तो सब बड़े वाले को चुनूँगा। Why would I choose the three other three which are of average size? No, correct है। तो उस पर डिपेंड करता है कि भाई मेरे को साइज़ ऑफ प्लांट जो है कितना चाहिए। सपोज़ अगर मुझे साइज़ ऑफ प्लांट चाहिए बड़ा, ठीक है, एक दो मीटर का अच्छा खासा चाहिए, एक मीटर का चाहिए, तो मैं तभी दो सीड्स डालूँगा होल्स के अंदर। अगर थोड़ा सा छोटा ही चाहिए, अगर अपने को पता है कि ये प्लांट ज़्यादा ग्रो होने वाला वैसा भी है नहीं, करेक्ट है। You must have grown that pea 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 plant देखा है आपने? हम लोग, हम लोग जब भी, अ, बचपन में थे ना, साइंस प्रोजेक्ट करते थे, तो we were told, बहुत पहले की बात है जब हम लोग फिफ्थ सिक्स में थे, we were told to, uh, fifth six की बात नहीं, थर्ड, थर्ड फोर्थ की बात है। हम लोग, हम लोग को बोलते थे कि ये ना पॉट के अंदर, पॉट भी नहीं, हम लोग जो वो प्लास्टिक के ग्लास में पानी पीते हैं ना, उसके अंदर को बोलते हैं कि पीस को डाल दो ऐसे ही, ओके, सैंड ऐसा कुछ करके हमें छोटे छोटे सैपलिंग्स देखते थे, अ, अ, सी, अ, पी प्लांट के। तो पता है कि भाई ये ना कुछ भी करके कम से कम दस पंद्रह सेंटीमीटर ग्रो होने वाला है, तो पता है कि चलो दस पंद्रह सेंटीमीटर की हाइट होने वाली है, तो भाई तीन चार आराम से डाल दो। तो डिपेंड करता है, अगर बड़ा प्लांट चाहिए तो हिंड्रेंस ना होवे, अच्छे से ग्रो होने को उसको जगह चाहिए, हम लोग बोल सकते हैं कि दो या तीन डालो। पर पता है कि इसकी दो दस सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर तक की हाइट होने वाली है, तो आराम से चार तक हम सोच सकते हैं या पाँच भी सोच सकते हैं। सो that depends. Then दूसरी बुनियाद हमने दूसरा एक फैक्टर क्या देखा था जो ये नंबर डिसाइड करता है। Second factor was sex of the plants. हमको मेल चाहिए फीमेल चाहिए, वो मैं बाद में रीड करने वाला हूँ, उस पर समझ में आएगा कि मेल और फीमेल का लफड़ा क्या है। वाइटैलिटी, हम्म, अ, वो मैं आपको समझाऊंगा नेक्स्ट पार्ट में। Okay, so for example in case of fennel four to five roots are put in a single hole keeping suitable distance between the two holes. In case of castor only two or three seeds are put. In case of papaya the plants are unisex and only female plants are desired for medicinal purposes.
So hence five to six seeds are put together and after the sex of plants is confirmed, healthy female plant is allowed to grow while male plants and others are removed. तो इससे बात क्या हो रही है कि पपाया का आपको इसमें से आपको सेक्स का लफड़ा जो है, फीमेल है प्ला या मेल है, इसका समझ में आ जाएगा। So for example in case of fennel, नहीं सॉरी पपाया की बात कर रहे थे, the plants are unisexual. Okay, अभी कुछ कुछ प्लांट्स ऐसे भी होते हैं जो बोथ मेल एंड फीमेल होते हैं। ओके, पर इस केस में हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, यूनिसेक्सुअल प्लांट्स की बात कर रहे हैं। तो फर्स्ट let them grow, कितना हमने रखा है, five to six seeds are put together, बराबर है, let them grow first. Okay, अब हम लोग ऐसे फाइव टू सिक्स क्यों डाल रहे हैं अंधाधुंधी, ज़्यादा सीड्स क्यों डाल रहे हैं, because हमको पता है कि इसमें से तीन जो सीड्स होंगे वो मेल होंगे, दो सीड्स होंगे वो फीमेल होंगे। मतलब मैं ऐसा आर्बिट्री बोल रहा हूँ, ऐसा पता नहीं है कि भाई छः या पाँच में से कितने होंगे, बट इतना समझ में आता है कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है, सिक्सटी सेवेंटी भी हो, सिक्सटी फोर्टी भी हो सकती है, सेवेंटी थर्टी भी हो सकती है। भाई समझ में आ रहा है? अगर एट्टी ट्वेंटी हो गई तो फिर ख़त्म, बेड़ा गर्क हो गया। तो तब उस केस में हम लोग क्या बोल सकते हैं, अगर एटी ट्वेंटी पॉसिबिलिटी होती है कि मतलब एट्टी परसेंट मेल्स हैं, ट्वेंटी परसेंट फीमेल्स हैं, और हमको भाई चाहिए फीमेल, बराबर, तो फीमेल तो इस केस में से ट्वेंटी परसेंट बने, मतलब छः में से बहुत ही कम सीड्स अपने पास हैं फीमेल वाले, करेक्ट है। तो उस चांस के लिए मैंने ऐसे छः सात सीड्स ले लिए कि भाई अगर प्रोपोर्शन में बराबर ना बने कुछ चीज़, आपको समझ में आ रही है कॉन्सेप्ट क्या, मैंने क्यों ज़्यादा सीड्स लिए, आप खुद सोचो। अगर मेरे पास जैसे मान लो कि हमारे पास सेवन सीड्स हैं, ठीक है, सेवन टू एट, एट समझ लो, समझ में आ रहा है। अगर मुझे मतलब पूरा होल वोल में डालने के बाद मेरे को मिल रहा है फिफ्टी परसेंट फीमेल है, फिफ्टी परसेंट और मेल है, ठीक है, तो और मेरे को चाहिए फीमेल, मैं फीमेल निकालूंगा ना चार, तो एटलीस्ट चार तो चाहिए मुझे, नहीं भी रो रो के तीन तो चाहिए एटलीस्ट, जो वायबल हैं, जो मेरे को चाहिए, बाकी के भाड़ में जान दो, करेक्ट। इसके लिए मैं ज़्यादा डाल रहा हूँ। मालूम पड़ा कि हमने सिर्फ दो सीड्स डाले, ये सोच के कि उनको ग्रो होने दो, देखते हैं फिर। अगर ऐसा हुआ कि दोनों के दोनों सीड्स ही मेल निकले तो फिर क्या फ़ायदा, या फिर दोनों में से एक ही सीड अगर मेल निकला और एक सीड अगर फीमेल निकला तो एक सीड को क्या करो के फ़ायदा होगा हमने को, बराबर है। इसलिए हम ज़्यादा नंबर में डालते हैं because we don't know probability कितने सीड्स मेल होंगे कितने सीड्स फीमेल होंगे, बराबर है, इसलिए हम ज़्यादा डाल के रखते हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि हम लोग ज़्यादा क्यों डालते हैं। तो आपको ये सेक्स वाला प्रॉब्लम तो समझ में आ गया होगा। Then आपको याद रखना पड़ेगा कि कैस्टर में कितने रखते हैं, पपाया में कितने रखते हैं। अच्छा, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। तो हम्म, अगर मैं बात करूँ depending upon the vitality, मतलब प्लांट कितना वाइटल है हमको, ठीक है ना, उसकी वाइबिलिटी कितनी है। सपोज़ मैं अगर बात करूँ, अ, हमको चाहिए प्लांट ज़्यादा नंबर में, क्यों? क्योंकि वाइटल है। समझ में आ रहा है? अगर वो प्लांट ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमको, ठीक है, लॉजिक से बात करो ना यार, come on, it is simple. मैं ऐसा कुछ रॉकेट साइंस ही पढ़ा रहा हूँ, सिंपल लॉजिक है। वाइटल का मतलब क्या होता है कि एक ऐसी चीज़ जो हमको बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बहुत प्यारी है, एक ऐसी चीज़ जो हमको प्यारी है, उस चीज़ के ज़्यादा सीड्स आप डालोगे क्या होल के अंदर? नहीं, करेक्ट है। अगर आपने ज़्यादा सीड्स डाले, मालूम पड़ा कि उसमें से कितने सारे तो मर गए, फ़ायदा हुआ क्या? नहीं। तो इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि हम कम सीड्स डालेंगे होल के अंदर, क्योंकि वो प्लांट हमको बहुत वाइटल है, बहुत प्यारा है। मैं ऐसा भी बात कर सकता हूँ क्योंकि हमको प्रोडक्शन उस प्लांट की बढ़ानी है, इसलिए मैं ज़्यादा सीड्स डालें, ऐसा भी हो सकता है। सो डिपेंड्स आप कौन से, अ, पर्सपेक्टिव से सोच रहे हो, ठीक है। आपको प्लांट कैसा प्यारा है, ठीक है, आपको प्लांट पैसे के हिसाब से प्यारा है कि आपको प्लांट कम है इसलिए प्यारा है, ओके। तो वो बात सोच के करना है, सिंपल है। वाइटलिटी का आपको थोड़ा सा लग रहा होगा कि मैंने अच्छे से एग्जाम्पल या फिर अच्छे से एक्सप्लेनेशन नहीं दिया है, बट क्या दे भी कह सकता हूँ मैं, ये लॉजिक है, ठीक है। Then we go on to miscellaneous, जिसमें हम लोग नर्सरी बेड्स में ग्रो करते हैं। उसके लिए हमने एग्जाम्पल लिए cinchona, cardamom. Special treatment to seeds to enhance germination, special treatments are given, correct. Sometimes seeds are soaked in sulfuric acid, henbane seeds, alternatively testes partially removed by grindstone or by pounding, pounding seeds with the coarse sand. Several plant hormones like gibberellins, auxins are also used. Yeah, the special treatment of seeds जो है, ये जो वाला पार्ट है मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा। सो, मैं अभी के लिए थोड़ा बहुत ए सेक्शन मेथड के बारे में बात कर सकता हूँ, but I have to take this method special treatment to special treatment to seeds in the next video. तो ठीक है, ए सेक्शन मेथड भी नेक्स्ट वीडियो में ही ले लेंगे, अभी के लिए इतना बस है।